Welcome friends. तो आज के सेशन के अंदर हम JNU 2017 के पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे और 2017 के पेपर के अंदर भी मोर प्रिसाइजली हम MOLECULAR BIOLOGY के 2017 के जो JNU का पेपर हुआ था उसके अंदर क्या क्वेश्चंस आए थे उनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो वन बाय वन हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो भी उस पेपर का था वो 17 था। तो 17 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, RNA undergoes hydrolysis in alkali chiefly due to the RNA जो भी है उस आरएनए का हाइड्रोलिसिस हो जाता है अल्कली के अंदर चीफली ड्यू टू, क्यों हो जाता है ऐसा? आरएनए का अल्कली ट्रीटमेंट देने से हाइड्रोलिसिस क्यों होता है? तो उसके अंदर यूरेसिल होता है इसलिए, सिंगल स्ट्रैंडेड नेचर होता है इसलिए, ऐसा नहीं है। आरएनए के अंदर जो शुगर है वो शुगर है राइबोज, और जो राइबोज शुगर है वो राइबोज शुगर के अंदर हम बात करते हैं कि यहाँ पे थ्री प्राइम ओ एच भी होता है और टू प्राइम ओ एच भी जो भी है ग्रुप फ्री होता है। थ्री प्राइम ए ओ एच तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस के अंदर या आरएनए सिंथेसिस के अंदर पॉलीन्यूक्लियोटाइड का हिस्सा बन जाता है, लेकिन टू प्राइम ओ एच फ्री रहता है। और ये टू प्राइम ओ एच हाइड्रोलाइटिक या हम कह सकते हैं कि वो क्या करा सकता है, न्यूक्लियोफिलिक अटैक शो कर सकता है। इसकी वजह से वो न्यूक्लियोफिलिक के अंदर चीफली क्या हो जाता है, हाइड्रोलिसिस हो जाता है। तो the two prime hydroxyl in the ribose sugar backbone, जो राइबोज शुगर बैकबोन है उसके अंदर टू प्राइम हाइड्रोक्सिल होता है, इसलिए। After that question number 46 जो उस पेपर का था उसलिए, in living cell 28% is a thymine. एक लिविंग सेल है उसके अंदर 28% थाइमिन। लिविंग सेल है मतलब उसके अंदर डीएनए कैसा है तो डबल स्टैंडर्ड है, और उसके अंदर थाइमिन है, उस थाइमिन की परसेंटेज कितनी है तो 20% है, लेकिन जितना थाइमिन होगा उतना ही क्या होगा, एडिनिन भी होगा। तो 28% क्या होगा, एडिनिन भी होगा। 28 और 28 मतलब ये 56% किसकी कंसंट्रेशन हुई, थाइमिन या एडिनिन और थाइमिन की कंसंट्रेशन कितनी हो गई तो 56%। बचा कितना, तो 56 ये हुआ तो बचा 44% जो भी बात बची। अब 44% के अंदर ग्वानिन उतना ही है जितना कि साइटोसिन है, तो 22% रहा ग्वानिन और 22% कौन रहा तो आपका साइटोसिन। तो इसमें से हमें परसेंटेज किसकी पूछी है, ग्वानिन की परसेंटेज पूछी है, तो ग्वानिन की परसेंटेज कितनी होगी, 22% ही होगी। Then after that this question, which of the following is incorrect about the process of translation? Translation process के बारे में कौन सा प्रोसेस, कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? जैसे कि सपोज यूकैरियोटिक सिस्टम के अंदर यहाँ पे ये जो एमआरएनए है उस एमआरएनए के ऊपर यहाँ पे 5 प्राइम जो भी है उस 5 प्राइम पोजीशन के ऊपर क्या है, कैप है, करेक्ट। और 5 प्राइम पोजीशन के ऊपर अगर कैप है तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि इस 5 प्राइम पोजीशन के ऊपर अगर कैप है तो यहाँ पे एक सीक्वेंस है, this is called C C R N N A U G G, ये सीक्वेंस होती है। ये जो सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस को कहा जाता है कि कोजैक सीक्वेंस है। ये कोजैक सीक्वेंस एक्चुअल में राइबोसोम की जो स्मॉल सबयूनिट है वो राइबोसोम की स्मॉल सबयूनिट यही बाइंड होती है, लेकिन जब तक कोजैक सीक्वेंस नहीं आती तब तक वो एमआरएनए को स्कैन करते रहते हैं। एक्चुअल में जो ट्रांसलेशन स्टार्टिंग साइट है वो एयूजी है, यहाँ से ट्रांसलेशन स्टार्ट होगा। अगर इस कोजैक सीक्वेंस से पहले यहाँ पे कहीं पे एयूजी सीक्वेंस आती है तो यहाँ से ट्रांसलेशन स्टार्ट नहीं हो पाएगा। तो पहला ही स्टेटमेंट देखिए, first AUG from the five prime end of the mRNA serve as a translation start site, ये स्टेटमेंट ही गलत है। पहला एमआरएनए नहीं, कोजैक सीक्वेंस वाला mRNA. There are 61 triplet codons that specify a 20 amino acid, उनके अंदर 20 अमाइनो एसिड जो भी है, 61 कोडॉन है जो 20 अमाइनो एसिड्स को करते हैं। हाँ, टोटल 64 कोडॉन है, लेकिन 64 में से 3 तो हमारे नॉन सेंस कोडॉन है, और नॉन सेंस कोडॉन से मतलब है कि इनका कोई सेंस नहीं निकलता। बाकी बचे 61 जो कि क्या करते हैं कि अमाइनो एसिड को एनकोड करते हैं, ठीक है, तो ये सही है। Translation is catalyse by the ATS ribosome, हाँ ट्रांसलेशन को एटीएस राइबोसोम कैटलाइज करता है यूकैरियोटिक सिस्टम के अंदर। Silent mutation are not decoded into amino acid, हाँ साइलेंट म्यूटेशन ऐसे ही होते हैं जिनके अंदर कोडॉन के अंदर चेंज आएगा। मतलब जैसे कि सपोज एक सीक्वेंस ऐसी थी जी जी ट्रिपल जी ऐसे कोडॉन की सीक्वेंस थी, लेकिन सपोज यहाँ पे जी जी मतलब गॉनिन गॉनिन और यहाँ पे रिप्लेस हो गया साइटोसिन, गॉनिन की जगह के ऊपर यहाँ पे साइटोसिन रिप्लेस हो गया, कोडॉन की सीक्वेंस के अंदर चेंज आया, लेकिन ये भी किसे एनकोड करता है तो ग्लाइसिन को, और ये भी कोडॉन किसे एनकोड करता है ग्लाइसिन को। मतलब डीएनए के अंदर तो चेंज आया लेकिन चेंज कहाँ नहीं आया, प्रोटीन के अंदर नहीं आया। तो इनमें से बाकी सभी स्टेटमेंट सही है, जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो पहला है। देन 47 के बाद there is a next question जो कि चारगप रूल के ऊपर है, about double stranded DNA standard. Chargaff rules क्या कहता है? चारगप रूल्स बहुत सिंपल है। चारगप रूल कहता है कि ए प्लस जी और सी प्लस टी मतलब एडिनिन प्लस गॉनिन और साइटोसिन प्लस मतलब purine plus pyrimidine is equal to one. मतलब चारगप रूल ये कहता है कि डीएनए के अंदर जो भी प्यूरिन्स हैं उतने ही पिरिमिडीन्स और पिरिमिडीन्स भी होंगे और उनका जो रेशियो होगा वो क्या होगा, वन होगा। Then next question, which of the following is correct about having double lipid bilayers around a mitochondria? Mitochondria नाम की ये जो सेल ऑर्गेनेली है ये कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है। ये आउटर मेम्ब्रेन सही है, this was an outer membrane of mitochondria, और माइटोकॉन्ड्रिया की इस आउटर मेम्ब्रेन के बाद this was a inner membrane of mitochondria.
ये माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन और ये माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन। और ये आउटर मेम्ब्रेन या डबल बायलेयर के मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बेनिफिशियल क्या है, क्या उसका जो भी है करेक्ट स्टेटमेंट है, ये पूछा जा रहा है। अब देखिए कि यहाँ से माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन जो होती है, इस माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के ऊपर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन प्रेजेंट है, या इसे ही हम क्या कहते हैं, तो this is called ETC, electron transport. Electron transport chain का ही काम क्या होता है कि ये H प्लस आयन का ग्रेडियंट बनाती है, और ये H प्लस आयन का जो ग्रेडियंट बनेगा, H प्लस आयन को जो अंदर की मैट्रिक्स से जो बाहर की तरफ डाला जाएगा दोनों मेम्ब्रेन के बीच में, यही H प्लस आयन अगर यहाँ से अंदर की तरफ आए तो ये H प्लस आयन अगर अंदर की तरफ आते हैं तो उसकी वजह से इसका सिंथेसिस होगा, तो ATP है उस ATP का सिंथेसिस हो सिंथेसिस हो जाएगा। तो दो मेम्ब्रेन होने का मेजरली जो फ़ायदा है या मेजर जो कंट्रीब्यूशन है, they act the store of phospholipid गलत, they prevent the entry of chemicals into mitochondria नहीं, protect the cell from the free radicals नहीं, they maintain a proton gradient, proton gradient को मेंटेन करते ताकि H प्लस आयन नीचे आए तो ATP सिंथेसिस हो पाए। ठीक है। Then which of the following is ribosome, which of the following in the ribosome is involved in the proof reading during a translation in prokaryotics. Prokaryotics के अंदर ट्रांसलेशन के दरमियान कौन सा राइबोसोम के अंदर ऐसी साइट है कि जहाँ पे प्रूफ रीडिंग होती है, जैसे कि ये एमआरएनए है आपका, ये फाइव प्राइम एंड, ये थ्री प्राइम एंड, और एमआरएनए के ऊपर यहाँ पे अगर मैं किसी राइबोसोम का स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो ये कुछ इस तरीके से मैंने राइबोसोम के स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ किया है। ये कुछ अलग अलग साइट्स है राइबोसोम की। तो ये राइबोसोम का स्मॉल सब यूनिट है, ये साइट होती है, इसे कहा जाएगा ई, इसे कहा जाएगा पी साइट, इसे कहा जाएगा ए साइट। और इसके अंदर भी जो भी है प्रोकैरियोटिक सिस्टम के अंदर, इसके अंदर एक आरएनए है, इस आरएनए को कहा जाता है sixteen R RNA. Sixteen S R RNA के अंदर यहाँ पे ही दो एडिनिन एडिनिन है, और ये जो एडिनिन एडिनिन है इन्हें कहा जाता है दीज आर डीकोडिंग, ये जो भी है डीकोडिंग साइट है, ठीक है, डीकोडिंग साइट। अब क्या होता है कि जैसे कि सपोज यहाँ पे कोई एक कोडॉन है, जैसे कि बात करो सी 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 नाम का एक कोडॉन है, प्रोलीन अमाइनो एसिड, और यहाँ पे अगर टीआरएनए आया और टीआरएनए आके यहाँ पे इंटरेक्शन कर रहा है तो टीआरएनए के अंदर सीक्वेंस होगी जी जी जी, ऐसी सीक्वेंस, और इसके ऊपर कौन है तो प्रोलीन नाम का अमाइनो एसिड है।
अब अगर ये एक दूसरे के साथ पेयर करते हैं, लेकिन ये पेयर कर रहे हैं कि साथ साथ ये जो भी है डिकोडिंग सेंटर के जो एडिनिन है इनका भी पेयरिंग करना इंपॉर्टेंट होता है। डिकोडिंग सेंटर के एडिनिन भी पेयरिंग करना है। कोडॉन और एंटीकोडॉन का इंटरेक्शन है, अगर कोडॉन और एंटीकोडॉन का प्रॉपर इंटरेक्शन हुआ तो ये जो डिकोडिंग सेंटर के दो एडिनिन है सिक्सटीन एस आर एन की, ये भी इंटरेक्शन करते हैं। तो यही बात पूछी जा रही है। प्रूफ रीडिंग कहाँ पे है? ए साइट, ए साइट के अंदर है, क्योंकि वहाँ पे डिकोडिंग सेंटर के एडिनिन का भी पेयरिंग होना जरूरी माना जाता है। देन ये सब कुछ क्वेश्चन जो भी है 2017 के MOLECULAR BIOLOGY से थे। होपफुली ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, नॉलेजफुल लगा है, तो आप वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना ना भूलिएगा। Thank you guys.